जीफांग आप डाउन्डोड करें और देखें फूरे एपिसोड बिल्कुल फ्री अच्छा तो ये मास्टर प्लैन तुम्हारे दिमाग से निकला है वाह सही है बिल्कुल क्या बात है तानिया अपने भाई के गले की घंटी निकाल कर तुमने मेरे बैटे के गले में डाल दी क्या बात है तभी तभी मैं सोचूं कि मेरे पती का दिमाग तो इतना नहीं चलता अचानक से ये काजल और रोज्चा की शादी के पीछे क्यों पड़ गया हाँ वो तो अच्छा हुआ के समय रहते मुझे पता चल गया वरना इनके इनके कहने पर तो मैंने काजल को अपने घर की बहु बना ही लिया था घे भगवान अच्छा हुआ जो ऐसा नहीं वा बच गई मैं वरना मेरा तो बड़ा गर्ख हो जाता हो गया अब मैं बोलू अब मैं बोलू बैठी मुझे कुछ बैठना बैठना निए ये प्लाइन क्या चल रहा है वो बताओ आउ आंटी बैठ गई इसका मतलब यह नहीं के मैं मान गई हाँ काजल और रोच्छे की शादी हर्गिस नहीं होगी कि आपने कामनी आथी को बताया कि इस रिश्टे को करваाने के बडले में आपको क्या मल रहा है कैसे बताहिं कैन अब बोलने का बोका दो देती नहीं है इस नहीं बताया आपको मेरा घर कैसा लगता है बहुत शांदार अलिशान लेकिन इसका मेरी प्रोब्लम से क्या लेना देना है देना नहीं लेना ही लेना है आप मुझे बताईए कि आप नहीं चाहती कि आपका भी ऐसा घर हूँ आपका सुसाइटी में स्टेटिस हो बड़ी बड़ी पार्टीज में आना जाना हूँ बड़े लोगों के साथ उठना बैठना हूँ कामीन यांटी आप बस यही सोचिए कि आपके बेटे की शादी आपके मोहले में रहने वाली काजल से हो रही है पर दहेज मेरे आँ से आने वाला है और वो भी इतना कि आपकी पूरी लाफ सेट हो जाएगी हाँ आप बोली क्या बोलना था आपको तुमने तो मेरी बोलती ही बंद कर दी मेरी मुह में नोटों की घट्टी जो ठूस दी वाँ एक ही जटके में दुनिया दारी घर बार सब कुछ दिखा दिया तुमने मजे तो आप काजल रोचक की शादी हो जाएगी हो जाएगी अरे हो गई समझो हाँ क्यों जी आप भी कमाल करते हैं पहले क्यों नहीं बताया मुझे यह सब आई बेस कर दिया अरे अब देखना अब काजल और रोचक की शादी मैं खुद करूंगी वो भी इतने धूम नाम से कि पूछो मत अरे कोई बेवकूपी होगा जो राटो रात तरोर को जी बदना जाहता हूँ अब हसके अरे चलिये नुक श्यारी कर लिये अरे चला अपनों भगवान भी नहीं रोण सकता हा कहा? अरे, पप्रे इतना बड़ा घर है, बता ही ली चला, चलिए जल्दी. अब तो भगवान में नहीं रोग सकता है इन दोनों की शादी. क्या सोच रहा हो, गवु? क्यों पेस्ट में क्या होता? इतना ओर आट्टिंग क्यों करार हो चूँ? उसे बात करने के लिए तुझे खासने की ज़रूरत नहीं है. अरे, मत पूच यार. आज जिल कितना डर लगता मुझे तेरे सामने आने में? तु मता सामने, क्या ज़रूरत है मेरे सामने आने की? तु मेरे ज़रूरत छोड़. यह बता तुने क्या सोचा है? सुचने के लिए बच्चा भी क्या है? मतलब? अंशुमन का कॉल नहीं है तुझ अब तब? अल्टिमेटन तो देख रहा था मुझे. मुझे दलगा दाव तुरंद फोन करेका तुझे. पर मुझे कुछ करना पड़ेगा अपनी दूसकों बचाने के लिए. मुझे लगता है यह अंशुमन का चेप्टर तॉप क्लोज होगी है. इसलिए. इसलिए. या तो तु घर चोड़कर जासे से कही दूर चलिजा. और या तो फिर तुछ स्षादी कर लोगा? यह तो मैं नहीं कर सकती. जैसे तुछे शादी करने किल तुम मैं मरा जारू हूँ. मैं तो शिर्फ ओ अंटी कहाँ के पनीर पफ खाने के लिए शिष्टे के लिए हाँ बोल रहा हूँ. अच्छा. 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 यह नहीं करता हूँ. लिकिन देख काजल मेरी बास सुन. जादी नहीं कर नहीं हमात कर. लेकिन किसखाई करने का नाठक तो कर लें। देख काजल सुन, अगर तुन यह सगाई नहीं की ना तो फिर फ्रेशर तुछ प्रेशर तुछ प्र आजाएगा. चुछ तु पाँल होग है तुछ भी भॉले जा रहा है. काल से तक कि छेट हो निदे इतरहाँ, इतरहाँ, सुन, इमाग को ठंडा रखके मेरी बास सुन, सोच के देख, कुछ भी हो सकता है या, हो सब्सक्ता है कि फुटर में सब कुछ ठीक हो जायए, हो सब्सक्ता है कि अंशुमन जैले सोकर तुझे का इन्नेप कर वाल है, यह भी ह यह सब तो मुझे अंशुमन ने सिखाया, उसने मुझे समझाया कि मुझे टैलेंट है, कर सकती हुँ मैं इससब, फिर जाकर मैंने डांस के बारे में सोचा, फिर यह सब मैंने अंशुमन के लिए किया, क्योंकि मैं उससा प्यार करती हूँ, और उसके लिए कुछ भी कर सकती हूँ, और करूंगी भी, लिकिन तुसे संगाई, यह तो पॉसिबल ही नहीं है ना, तु मेरा बश्वन का दोस्त है, रोचु मैं कैसे सब को बोल दू कि मैं तुसे प्यार करती हूँ, तुसे शादी करने के लिए तायार हूँ, हमें कुछ और सोचना पड़ेगा यह पॉसिबल, खाजल सुन, सुन, तो सिर्स मुझे इतना बदा, कि तुझे मुझे परोसा है यह नहीं, खुझ से भी जयता, बस तो पर, सब कुछ मुझे पर छोड़ेगा, और जैसा मैं कहता हूँ, बस वैसा काल, तु अपना रोल पले कर बस मेरे साथ, और तुझे थोड़ा वक्त ही मिल जाएगा, इसलिए गया नो काचल, तु आख बंद करके बस मुझे भरोसा कर, मैं जो करूँ अना तेरी खुशी के लिए करूँ गया, एक मेरे जिंदी का सिर्फ एक मकसद है, तेरी चेरे की मुस्कराट देए, मैं फिर से अपनी बस उसी पहले वाली काचल को दिखना जाता हूँ, हमेशे हासने वाली, हर बात पर मुस्से लणने वाली, एक नमबर की जिद्धी काचल, बोल, करेगी मज़वे परोसा, तो पेड़ देए इसी बात पे तालिए, काचल, एक बात हमेशे यहां रखना, मैं तेरा बेस फिंड था, हुम और हमेशा रहोंगा, और तेरा यह बेस फ्रेंड, तुझे कभी किसी मुश्मिल में नियाने तेखा, क्या सोच रहे हैं, रश्मी जी, बात करने दीजिए न, काचल और रोचको तब तक आब बताईए, पोनी ने उठा रही थी मेरा, तभी तु मुझे यहां तक चलके आना पड़ा, वैसे, फिक्स कर दे दो दिन बात बच्चों की शादी, हां? अरे, इतना क्या सोच रही है अब? बस काचल को एक बार कुछ बोल लेने दीजिए, अरे, काचल सब क्या पूछना वो थोड़ी नमना करेगी, और वैसे भी आपकी कौन सी बात वो तालती है, हां? और हमारा रोचक तो कब से पीछे पड़ा था, मैं शादी करूँगा तो काचल से ही करूँगा, काचल से ही करूँगा, अब समस्या ही नहीं किसी बात की? समझ रहे हूं मैं कामनी जी, बस काचल को एक बार हां बोल लेने दीजिए. लो! क्या हुआ बिटा? मैंने काचल से बात कर ली है, और वो इस रिष्टे के लिए तयार है. काचल मान गई? जी. काचल को तो हां करना ही था, रश्मी जी. अच्छा तो अब शादी की डेट फिक्स कर दे, दो दिन बात की. अरे मैंने तो पंडिजी से बात भी कर ली है, दो दिन बात का बहुती शुब मुरत है शादी के लिए हां. नहीं माँ. एक और बात है जो मुझ आप सबको बतानी है. अब क्या रह गया? माँ, मैं और कजल अभी शादी नहीं करेंगे. हम अभी सिर्फ सगाई करेंगे. शादी हम हमारी पढ़ाई पूरी होने के बाद ही करेंगे. अरे, पढ़ाएवाँ. C5 आप टाउनलोड करें और देखें सारे एपिसोड्स बिलकुल फ्री.